हाय वास, मैं हूँ डॉक्टर प्रेम जी आयुर्वेदिक। देखिए, आज मैं इस वीडियो में आपको नींद में पेशाब जाने की समस्या के लिए एक बेहतरीन आयुर्वेदिक घरेलू नुस्खे के बारे में बताने वाला हूँ।
इस वीडियो को बच्चे और बूढ़े और इसके साथ शुगर पेशेंट्स भी ज़रूर देखना। अगर आपको बिस्तर गीले करने की आदत है, आप ज़रूर इस वीडियो को देखिए। आपकी समस्या एक ही हफ्ता में बिल्कुल पूरी तरह जड़ से दूर हो जाता है।
इस वीडियो के बारे में आप जानने से पहले मेरे इस चैनल को आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरी नया वीडियो अपडेट पाने के लिए। देखिए, पहले आपको इसमें क्या-क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ता है और इसे कैसा बनाना है, कब पीना है, मैं आपको बताएगा। देखिए, इसके लिए आपको चाहिए होता है यह है त्रिफला चूर्ण, ठीक है। आपको ये त्रिफला चूर्ण कोई भी आयुर्वेदिक शॉप में आसानी से मिल जाता है। आप ऐसा त्रिफला चूर्ण को लेकर आइए। और दूसरी है ये है चित्रक मूल की पाउडर। चित्रक मूल की पाउडर भी पतंजलि का स्टोर में आसानी से मिल जाती है। अगर आपको चित्रक मूल नहीं मिला है तो आप काली त्रिफला चूर्ण को भी ले सकता है। और इसके लिए आपको चाहिए होता है एक गिलास गर्म पानी भी लेनी पड़ती है। देखिए, आपको इसे कैसा बनाना है मैं आपको बताएगा।
आप इसे रोज़ सोने से पहले बनानी पड़ती है। अब क्या करना है कि रोज़ सोने से पहले खाना खाने के बाद एक ग्लास थोड़ा सा गर्म पानी लीजिए। इस गर्म पानी में आप क्या करना है कि इस त्रिफला चूर्ण को एक चम्मच डालनी है और ये चित्रक मूल को आप क्या करना है कि वन बाई फोर्थ टीस्पून इसमें डालनी है, ठीक है। ऐसा एक चम्मच त्रिफला चूर्ण को और वन बाई फोर्थ टीस्पून ये चित्रक मूल को डालकर अच्छा सा मिक्स करनी पड़ती है। देखिए, ऐसा अच्छा सा मिक्स करके इसे आप रोज़ रात को सोने से पहले पी लीजिए। ऐसा ये बड़े लोग पी सकता है, जैसा कि शुगर की बीमारी में है और जो बूढ़े लोग हैं, मूत्र जाता है नींद में, तो उन लोग के लिए ये जो मैंने क्वांटिटी बताया उसी क्वांटिटी हिसाब से बनाकर पी लीजिए। अगर छोटा बच्चा है तो आप क्या करना है कि ये चित्रक मूल को पिंच ऑफ लेनी है, जैसा दो उंगली में जितना आता है उतना चित्रक मूल को लेनी है और ये त्रिफला चूर्ण को आधा चम्मच तक ले सकता है।
ऐसा बच्चे लोग भी इसे पी सकता है। ऐसा बच्चे में भी ये नींद में पेशाब जाने की समस्या भी उनका भी एक हफ्ता में पूरी तरह दूर हो जाता है। और आपको अगर ये चित्रक मूल नहीं मिला है तो आप सिर्फ ये त्रिफला चूर्ण को भी ले सकता है, ठीक है। त्रिफला चूर्ण भी ऐसा बनाकर पीने से ये नींद में पेशाब जाने की समस्या पूरी तरह दूर हो जाता है। और ऐसा अच्छा अच्छा वीडियोस के बारे में जानकारी के लिए मेरे इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरे नया वीडियो अपडेट पाने के लिए। आपको इस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए। इस वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।